ये मैं आपसे जानना चाहता हूँ क्योंकि पिछले हफते उन्होंने एक सिटे एक वर्किंग पुलिस आफिसर और वर्दी वर्दी पहने हुए पुलिस आफिसर पे हाथ जड़ दिया था गाली गालोच की थी सिगनेचर विज के लांच पर तब किसी ने कुछ नहीं कहा उनको अब अंबिकापुर में खड़े होकर ये कहते हैं कि जो छट मांखे पूजा नहीं करते हैं उनके बच्चे पे दिमानी नहीं है ये इस तरह की बायान बाजी क्या बीजेपी को एकसेप् और सरकारी करमचारियों के शाखा में जाने पर रोक को लेकर MP Congress अध्यक्ष कमलनाथ ने दावा किया है कि पहले की सरकारों में भी ये नियम लागू था कमलनाथ के मताबिक उमा भारती और बाबुलाल गौर की सरकार में भी ये नियम लागू था और उन्होंने वही बात दोराई है जो केंद सरकार ने लागू की है तो हमने तो वही बात दोराई है जो केंद सरकार ने लागू करी है हमने वही बात दोराई है जो खुबा भारती जी जम्मुक्य मंजिटी उनके कारेकाल में लागू था आरेसेस को पूरी छूट है शाखाएं लगाने का केवल सरकारी शास्की परेशरों में नहीं है जो हर जगे हर प्रांच में जहां भारती जनता पार्टी की भी सल्तार है यह नियम है तो ऐसा कुछ नहीं का जो की आरेसेस पर सीधा अक्षेप है उनकी पुलिटिकल इंटर्फिरेंस या एक आरेसेस पुलिटिकल आउट्फिट है या नहीं कमलनात कहते हैं कि उमा भारती बावुलाल गौर के तारिम में भी था और यह सेंटर का एक रूल जा रही है हितेश बाच बाचपय बीजेपी से हमारे साथ हैं केके मिश्रा कॉंगर्स पाटी जा रहा है कैसे जवार आप सह देना का रही है तो यदि कमललाज तरह कहते हैं कि आम ने तो वही लिखा है, जो हो रहा है, तो फिर यह वचन-बत्र कैसा हुआ है, क्योंकि कोंगरेस अपने अस्ठित्यू की ललाई लग रह लगती सब्सक्राइब कर कहा है, उनकी मन की बात कर डंबाल कर सामने लेकिन इस प्रकार से कहे राजनेसिक सल्फाओं पर यादी प्रतिबंदात्मक बाचीत यादी किसी भी दल के मेनिफेस्टों में आती है। लवाई में अंग्रेजों का साथ दे रहा था, तब हम अंग्रेजों से नहीं डरें, नमबर एक, नमबर दो, संग तियानू साल पहले गठिस हुआ था। मुक्यमंत्री जी या महन बाद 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 इस बात पुस्प्स करते हैं। आप सच्चा ही सुनने से को गत्राते हैं मुझे एंकर साथ से बाद करने जिए आप तो आप तो समय जाया कर रहे हैं तो मेरा निविदर से इतना बरह थे यह इस पुष्ट कर दें कि संग भाजपाग अनुसांगी कि नहीं यदि नहीं है तो संग ने अभी अपने सर्वे के साथार पर टिकेट बतवाने में प्रचारों के मागश्म से कितनी बातर का ही है इसा पूछा हितेश बाजपाइने लेकिन हितेश बाजपाई के मिश्रा जी आप से पूछ रहे हैं कि अगर संग पोलिटिकली इंवाल नहीं है तो वो हर चेगे हस्तक्शेप क्यों कर रहा है सारे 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 को पूछ कर क्यों लिये जा रहे हैं अगर वो पूलिटिकल इंटेफेरंस नहीं है कल्चरल लॉगनाजेशन है और क्या मत्यप्रदेश में सरकारी जमीन पर शाखाएं खुली हैं बिल्कुल नहीं है साज की दफ्तरों इतेज बाजपाई को अपना काउंटर रखने दीजे, फिर आप वापस सवाल पुछे या, यह सितेज बाजपाई हुए, इसलिए कॉंग्रेस अपनी अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है, इसलिए टेंपल रण चल रहा है, आप दिखें कि यह तो मौलिक मुद्धे हैं, तरकारें बहुते कुन्यन के लिए होती हैं, बिजली, सड़क, पानी, विकास, सड़क, चोड़ी करन, 24 गंटे, लोगों को विरहाई मिलें, यह सब मैनिफेस्टों की कीज़े होती हैं, उजवला योजना, या जंधन योजना, या हम GST की बात करते हैं, नोटबंटी की बा इसनली, ओपनली कर रहा है, यहीं पर आर्गूमेंट है, हितेश बाजपाई कि के मिश्रा जी धन्यवाद, अखाड़ा में आगे बढ़ना होगा, चतीसगर से खबर आ रही है, चतीसगर के बीजापूर में नकसलियों और सुरक्षा बल के बीच इस वक्त एक एंकाउंटर जा रही है, मुढवेड चल रही है, दोपैर साड़े बारा बजे से घने जंगलों में दोनों के बीच गोली बारी हो रही है, जिसमें कोबरा बैटालियन के दो जवान घायल हो चुके हैं, एक इंस्पेक्टर और कॉंस्टिबल घायल हुए है, बीजापूर में आज चुन करन को पूरी तरह से अगर वो डिरेल कर सके, लेकिन फिलहाल पॉज जो है, जो फोर्सेज हैं, वो उसे नाकाम करने में कामियाब हुए हैं, टेड़ बजे तक, एक बजे तक कहा जा रहा है, पच्चिस पुतिशद वोटिंग हो चुके है, 36 गर में फरस्ट फेस ऑफ पोलि जी, जी नकसली इस चुनाओ को खराब करने की पूरी कोशिश कर रहे है, उन्होंने सबसे पहले सुबह दंत्यवाडा में एक ब्लास्ट किया, उसके बाद सुकमा में एक मदान केंदर के पास कई आईडीज लगाई, वहाँ पर भी ब्लास्ट करने की वो नापा कोशिश कर रहे थे, और अब बीजापुर में पामेड के जंगलों में सुरक्षा बलो के साथ नकसलीों की मुटबेड चर रहे है, एडिया डॉमिनेशन पर पामेड पॉलिंग बूत के आसपास जो है, सुरक्षा बल के जवान निकले थे, और वहीं पे पामेड के जंगलों में पामे निकली इस टीम से नक्सलियों की मुटबेड होने के बाद CRPF की बटालियन, BSF की बटालियन और ITBP की बटालियन भी घटना स्कल पर पहुच गई है और नक्सलियों से लगातार जो है वो लड़ाई अभी पामेड के जंगलों में चरी नक्सलियों कोशिश कर रहे हैं कि वो क समला बोलकर उनके हर इरादों को नाकाम करकर दूसरा हम और आप कर सकते हैं 36 गड़ के फर्स्ट फेज ओफ पोलिंग में रेकॉर्ड तोड वोटिंग करकर 25 पतिशत हुआ है अब तक एक वज़े तक इसको बढ़ा कर एक नम ओवर्वेल्मिंग मेजॉरिटी और हाला